तो चलो बच्चों, आज की क्लास हम शुरू करते हैं। आज थोड़ा सा आपको गाना सुनाएंगे और फिर यांत्रिक ऊर्जा पढ़ाएंगे। गाना कौन सा है वो हमारे गुरुजी कभी सुना दिया करते थे। कौन सा गाना भाई? अरे पढ़ लो सारा लोग, पढ़ाई कर दे बेड़ा पार, जमानो सुधरे गो। पढ़ लो सारा लोग, पढ़ाई कर दे बेड़ा पार, जमानो सुधरे गो। गुरुजी क्या बोलते थे? अरे उस नर की है क्या जिंदगानी जिसको अक्सर ज्ञान नहीं, पच पच करे वो मर्या रे बैल सा, फिर भी उसका मान नहीं। शिक्षा ही जीवन साथी है, होवे इसु कल्याण, सबको पढ़ना है। सीकर जिले में गंगा रही साक्षरता री लहर, सबको पढ़ना है। सबको पढ़ना चाहिए, आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है ना। तो शुरू करते हैं आज की क्लास में यांत्रिक ऊर्जा के बारे में। यांत्रिक ऊर्जा आपको याद करवाएंगे। यांत्रिक ऊर्जा किसे कहते हैं? तो देखिए, पहले तो मैं आपको बत-, बता देता हूं इसकी परिभाषा। यांत्रिक ऊर्जा की परिभाषा क्या है, किसे कहेंगे यांत्रिक ऊर्जा? तो किसी भी यंत्र में, किसी भी वस्तु में दो प्रकार की ऊर्जा जो होती है, एक तो गतिज ऊर्जा व स्थितिज ऊर्जा। इन दोनों के योग को हम क्या कहते हैं भाई? यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। तो यांत्रिक ऊर्जा किसे कहेंगे? किसी वस्तु की, किसी वस्तु की स्थितिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा एवं गतिज ऊर्जा के योग को क्या कहते हैं भाई? यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। सिंपल सी बात है। किसे कहेंगे यांत्रिक ऊर्जा? किसी वस्तु की स्थितिज ऊर्जा एवं गतिज ऊर्जा के योग को यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। सूत्र के द्वारा व्यक्त करना चाहें तो क्या लिखेंगे? यांत्रिक ऊर्जा बराबर गतिज ऊर्जा। यांत्रिक ऊर्जा जो होती है उसको MECHANICAL ENERGY भी कहते हैं इंग्लिश में, और गतिज ऊर्जा जो होती है उसको कहते हैं kinetic energy, और प्लस स्थितिज ऊर्जा जो होती है उसको इंग्लिश में कहते हैं भाई potential energy. Potential energy. तो यांत्रिक ऊर्जा बराबर क्या होता है? गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा।
ठीक है, नाम से स्पष्ट है, एक में गति आ रही है, एक में स्थिति आ रही है। तो गतिज ऊर्जा किसे कहेंगे, किसे कहेंगे बताओ, सोच के बताओ। जिसको हिंदी भी आती है वो भी एक बिंदु और लगा सकता है, गणित ही जरूरी नहीं है। स्थिति स्थिति के बारे में किसी को पता है वो भी इसकी डेफिनेशन बना सकता है। तो क्या लिखेंगे, गतिज ऊर्जा किसे कहेंगे? किसी वस्तु में उसकी गति के कारण, किसी वस्तु में उसकी गति के कारण कार्य करने की क्षमता आ जाती है। यानी कि जब कोई वस्तु गति के कारण कार्य करने की क्षमता अर्जित कर लेती है तो उसको हम गतिज ऊर्जा कहते हैं बच्चा। ठीक है, स्थितिज ऊर्जा किसे कहते हैं? जब किसी वस्तु की स्थिति में हम परिवर्तन करते हैं, कोई यहाँ पत्थर रखा है उसको उठा करके यहाँ ले आते हैं, कोई रबड़ है उसको खींच करके बढ़ा देते हैं, कोई धनुष है उसको खींच करके हम पीछे की तरफ ले जाते हैं, कोई खिलौना वाले वो चाबी वाली चाबी वाला खिलौना है ना, उसमें चाबी भरते हैं, चाबी भरते हैं तो स्थिति में अंदर कुछ परिवर्तन होता है। स्प्रिंग में ट्रिगर दबाते हैं तो स्प्रिंग में परिवर्तन होता है। तो इसका मतलब जब किसी वस्तु की स्थिति में परिवर्तन होता है तो उसमें कार्य करने की क्षमता आ जाती है, वह वस्तु कार्य करने की क्षमता अर्जित कर लेती है, तो उसको हम क्या कहेंगे, स्थितिज ऊर्जा कहेंगे। दोनों बातें समझ में आ गई होंगी। पहली बात क्या है, गतिज ऊर्जा किसे कहेंगे, स्थितिज ऊर्जा किसे कहेंगे। किसी वस्तु में गति के कारण अगर कार्य करने की क्षमता आ जाती है तो वह वस्तु, वह ऊर्जा गतिज ऊर्जा कहलाती है। और अगर किसी वस्तु में की स्थिति में परिवर्तन के कारण उसमें कार्य करने की क्षमता आ जाए तो उसको हम स्थितिज ऊर्जा कहेंगे। ठीक है, अब पहले हम इसकी गणितीय व्याख्या करेंगे, गतिज ऊर्जा का सूत्र अपन कैलकुलेट करेंगे, बनाएंगे कैसे, इसका सूत्र जो है उसकी गणना कैसे होती है, गतिज ऊर्जा का गणितीय आकलन कैसे करेंगे। तो शुरू करेंगे। पहले पहले गतिज ऊर्जा के बारे में आप लोगों को बताऊं। पहले आप एक बात समझ लीजिए कि जैसे मान लो एक लकड़ी है, लकड़ी का गुटका है, लकड़ी का क्या है भाई, गुटका है, लकड़ी है ये। अब इसके ऊपर मैं एक लकी रख देता हूं। लकी का मतलब कील, ये कील है यहाँ पर, ठीक है, थोड़ा सा अटका रखा मैंने इसको लकड़ी में। अब एक हथौड़ा लेता हूँ, हथौड़ा, ये हथौड़ा ले लिया है बच्चा, ये हथौड़ा बना देता हूँ। आप भी बना सकते हैं ऐसा हथौड़ा, पैसे भी नहीं लगेंगे भाई, और हथौड़ा बन जाएगा भाई। ठीक है, ऐसा हथौड़ा बना लीजिए और यहाँ इसके भैंसा भी लगा दीजिए। ठीक है, खाती के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यहाँ भैंसा लग गया है, ये हथौड़ा बन गया है। हथौड़ा की दूँ मुसल की दूँ मेरी ये हथौड़ा मैंने बना दिया है और इसे क्या है, ये कील है। जब क्या करेंगे भाई, इस हथौड़े को, ये कील है, इसको हथौड़े के ऊपर रख दिया, इसको दबाएंगे तो कील अंदर चली जाएगी क्या? नहीं जाएगी। करना क्या पड़ेगा, इसको मैं हाथ से पकड़ूंगा और हाथ में पकड़ने के बाद इसको क्या करेंगे, पीछे की तरफ लेके जाऊंगा। इस हथौड़े को कहाँ लेके जाऊंगा, पीछे की तरफ इस हथौड़े को लेके जाऊंगा पहले मैं। और पीछे की तरफ ले जाने के बाद, पीछे की तरफ इस हथौड़े को ले जाने के बाद फिर वापस मैं इसको लेकर के आऊँगा और जो है फिर इसको मैं लेकर के आऊँगा इस हथौड़े को आगे, और फिर इस कील पे जब मारूंगा ना तो ये की कील जो पहले यहाँ थी वो कहाँ चली जाएगी, यहाँ आ जाएगी कील। यानी कि ये कील क्या हो जाएगी भाई, अंदर धंस जाएगी। क्या हो जाएगी, अंदर धंस जाएगी। जब हथौड़ा जो है उसमें तीन बातें हुई हैं। देखो कील और हथौड़े, हथौड़े में हथौड़ा जो है उसमें भार जो होता है, वजन जो होता है, उसके कारण एक ऊर्जा संचित होती है जिसे क्या कहेंगे, स्थितिज ऊर्जा। उसे क्या कहेंगे, स्थितिज ऊर्जा कहेंगे। कोई भी पत्थर नीचे रखा है उसमें उसका भार होता है, मेरे में भी काफ़ी भार है, तो मेरे भार के कारण मेरे में एक ऊर्जा संचित है, उस ऊर्जा को हम कहेंगे कौन सी, स्थितिज ऊर्जा। ठीक है, स्थितिज ऊर्जा मेरे में क्या हो गई भाई, अधिकतम है। अब मेरे भार के कारण मेरे में ऊर्जा जो है उसको क्या कहेंगे, स्थितिज ऊर्जा। हथौड़े में भी उसके भार के कारण एक ऊर्जा है, उसको क्या कहेंगे, स्थितिज ऊर्जा। लेकिन इस हथौड़े को धीरे से इसके ऊपर रखेंगे ना तो वह, अ, अंदर नहीं जाएगी, कील इसमें, अ, घुसेगी नहीं, ठुकेगी नहीं। कहने का मतलब लकड़ी में ठुक थोड़ा ना जाएगी, अंदर थोड़ा ना धसेगी, नहीं धसेगी। कब धसेगी, जब इस हथौड़े को मैं पीछे पकड़ करके यूं लेके जाऊंगा और फिर इस कील पे मारूंगा, तब ये कील क्या जाएगी, अंदर जाएगी। आ गई बात समझ में? तो क्या हुआ कि, कि हथौड़ा जब रखा हुआ था तब उसकी स्थितिज ऊर्जा अधिक थी। इस कंडीशन में क्या थी भाई, स्थितिज ऊर्जा अधिक थी। स्थितिज ऊर्जा क्यों? क्योंकि किसी की वस्तु की स्थितिज ऊर्जा क्या थी, अधिकतम थी। अब इसको और अपन ने पीछे की तरफ ले गए तो इसकी स्थिति में परिवर्तन हो गया। स्थिति में परिवर्तन के कारण इसमें अब इस कंडीशन में स्थितिज ऊर्जा और ज़्यादा अधिक हो गई, और अधिक हो गई, इसमें स्थितिज ऊर्जा अधिक हो गई। लेकिन फिर मैंने जब यहाँ ले जाने के बाद वापस इसको गति प्रदान की, बल लगाया ना, बल लगाने पर उसमें इतना विस्थापन हो गया, कितना ये एक्स विस्थापन हो गया बल लगाने के बाद। इसको ऊपर उठाया पहले तो, तो इसकी स्थिति में परिवर्तन हुआ, तो यहाँ स्थितिज ऊर्जा अधिकतम हो गई। फिर जब बल लगा करके मैंने इसमें खूब तेज इस हथौड़े को लेकर के आया और इस कील के ऊपर मारा तो ये कील अंदर धंस गई। क्यों? क्योंकि बल के कारण इसमें जब हथौड़े में विस्थापन हुआ तो क्या कौन सी ऊर्जा हुई भाई, गतिज ऊर्जा उत्पन्न हो गई। और उस गतिज ऊर्जा जब इस हथौड़े पर गिरी तो ये हथौड़ा जो है यह भी गति में आ गया और कील पर जब लगी तो कील भी गति में आ गई, उसकी भी गतिज ऊर्जा बढ़ गई और वह अंदर चली गई। तो ये होती है स्थितिज ऊर्जा व गतिज ऊर्जा जो होती है किसी भी वस्तु में साथ साथ होती है, इसलिए इनका जो योग है वह कहलाता है इस यंत्र की ऊर्जा यानी कि यांत्रिक ऊर्जा। अगर ये बात समझ में आ गई है तो अब हम शुरू करेंगे गतिज ऊर्जा का गणितीय आकलन। ठीक है, कैसे देखिए गणित, इस गतिज ऊर्जा का सूत्र कैसे ज्ञात करेंगे देख लो, इसको मैं आपको बताता हूं, समझ जाना भाई। दो दिन का जग में खेला, सब चला चली का मेला। देखिए कैसे भाई, यांत्रिक ऊर्जा है, अब हम करेंगे गणितीय गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा के बारे में स्टडी करेंगे, कई बार आ जाता है गतिज ऊर्जा की गणितीय व्याख्या कीजिए, तो गतिज ऊर्जा का परिकलन कीजिए, तो इसका गतिज ऊर्जा का परिकलन करेंगे कैसे भाई। माना, मानते हैं कि माना कि कोई या एक कोई वस्तु जिसका द्रव्यमान m है, या कोई m द्रव्यमान की वस्तु लिख लेते हैं, कोई m द्रव्यमान की वस्तु, माना कि कोई m द्रव्यमान की वस्तु, ठीक है, एक समान वेग, एक समान वेग u से गति कर रही है। सिंपल सी बात है, समझाएंगे इसको, पहले देख लो कि माना कि कोई m द्रव्यमान की वस्तु एक समान वेग, एक समान वेग u से गति कर रही है। ठीक है, समझ गए बात। अब एक वस्तु है, कोई व्यक्ति है, एक समान वेग से चल रहा है बेचारा, टक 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 आराम से चल रहा है भाई, चल रहा है, कोई वस्तु चल रही है, कोई व्यक्ति चल रहा है, एक समान वेग से चल रहा है। अब क्या किया, उस व्यक्ति के पीछे से किसने धक्का लगा दिया, धक्का का मतलब बल लगा दिया। ठीक है, माना कि कोई वस्तु m द्रव्यमान की वस्तु एक समान वेग u से गति कर रही है, इस वस्तु पर, इस वस्तु पर F बल लगाने से, F बल लगाने से क्या होगा भाई, कोई व्यक्ति चल रहा है, अब पीछे से किसी ने क्या मार दिया, धक्का मार दिया, तो एकदम से यह तेज चलेगा। ठीक है, कई बार आप मूवी देखते हैं ना भाई, आगे जो चोर है वो आगे भागता रहता है, पुलिस पीछे भागती रहती है। और पुलिस क्या है, कई बार क्या होती है कि जब पकड़ नहीं पाती है तो पीछे से डंडा मारती है, खूब तेज़ फेंकती है, वो डंडा जाकर उसके यहाँ लगता है, बल लगेगा, वो धक्का लगता है आगे और वह क्या हो जाता है, गिर जाता है। क्यों? क्योंकि उसका वेग जो है वह बढ़ जाता है, वेग में परिवर्तन हो जाता है। जिस एक समान वेग से वह गति कर रही थी, पीछे की तरफ से जब हम उसको बल लगाएंगे, ठीक है, इस वस्तु पर एफ बल लगाने से उसका वेग, उसका वेग यू से बढ़कर क्या हो जाता है भाई, वी हो जाता है। मान लेते हैं वी हो जाता है, इतनी बात तो माननी पड़ेगी। मैं दोबारा समझा रहा हूं। एक ये वस्तु है, ये गाड़ी है, ये एच आर सर की गाड़ी है, आप लोगों को बता रहे हैं, ये पुरानी वाली गाड़ी मैं बनाऊंगा आप लोगों के लिए। ये गाड़ी है और इस गाड़ी पे आप ऊपर सामान भी रख सकते हो, ठीक है। और यहाँ शीशा लगा हुआ है इसके इस प्रकार, और यहाँ पर वो उसकी लाइट लगी हुई है, कुछ पानी वानी डालने का सिस्टम है। और ये गाड़ी बन गई है भाई, आप इसके पीछे लटक करके भी जा सकते हैं, वो लटकने वाला भी मैं बना देता हूँ, ठीक है। वैसे पीछे लटक के नहीं चलना चाहिए। और अब क्या हुआ कि ये गाड़ी अपने वेग यू समान वेग से चल रही है, गतिशील है। इसका प्रारंभिक, इसका द्रव्यमान कितना है, एम द्रव्यमान है, और वेग कितना है, प्रारंभिक वेग यू, यू वेग से यह चल रही है, एक समान वेग से। अब क्या हुआ, पीछे से एक किसी ने साधन आया और इस चलती हुई गाड़ी के ऊपर क्या लगा दिया, बल लगा दिया, किसी ने पीछे से ठोक दी गाड़ी भाई। अब जैसे ही इसने पीछे से किसी ने गाड़ी ठोकी, इसका वेग, ये तेज गति से चली, आगे चली गई भाई, और आगे चल कर के इसके वेग में क्या हो गया, परिवर्तन हो गया। क्या परि-, क्या परिवर्तन हुआ इसका, गाड़ी का वेग में परिवर्तन क्या हुआ, इस गाड़ी के वेग में ये परिवर्तन हुआ कि पहले अगर यू वेग से ये जा रही थी तो अब वेग कितना हो गया, अब इसका वेग जो है वह यू से बढ़कर के क्या हो जाता है, वी हो गया। क्या कौन सा फोर्स लगा दिया पीछे से, एफ। अगर ये बल इधर लगता तो क्या हो जाता भाई, अगर ये बल इधर लगता तो कार्य ऋणात्मक हो जाता है। कार्य क्या हो जाता, ऋणात्मक। क्यों? क्योंकि एफ कोस थीटा, कोस 180 डिग्री का कोस थीटा का मान कितना हो जाता है, 180 डिग्री अगर लगता तो यह कार्य किस प्रकार का होता, ऋणात्मक होता। लेकिन ये गति की दिशा में बल लगा दिया तो इसका वेग, प्रारंभिक वेग यू और अधिकतम वेग वी, बाद का वेग वी हो गया। दोनों में से कौन सा वेग अधिक होगा? अरे कोई चीज़ चल रही है, मैं धीरे धीरे दौड़ लगा रहा हूँ, पीछे से किसी ने धक्का दे दिया तो मेरा वेग घटेगा या बढ़ेगा?
बताओ, बढ़ेगा। तो ये वेग जो है वो अधिक है और यह वेग कम है। इतनी बात समझ में आ गई? इतनी बात समझ में आ गई तो आपको गति का तीसरा समीकरण याद करना है। कौन सा है भाई गति का तीसरा समीकरण? आता है गति के तीसरे समीकरण से। देखिए आप, गति के तीसरे समीकरण से, तीसरा समीकरण याद है कि नहीं है भाई? भूल गए, भूल गए तो दोबारा रिवीजन करो भाई। तीसरे समीकरण से लिख तो मैं दूंगा आपके यहाँ पर, लेकिन आप अगर दिमाग में नहीं आ रहा है तो रिवीजन मस्ट है, वरना सब डस्ट हो जाएगा। याद करने किया क्या जो भी पहले याद कर रखा था, इसलिए रिवीजन करते रहो, आगे बढ़ते रहो। क्या है गति का तीसरा समीकरण? We square बराबर U square plus two A S. V square बराबर U square plus two A S. ठीक है, अब इस समीकरण में देखिए आप, इसको मैं वेग वेग को उठा करके इधर ले आता हूं, यानी कि पक्षांतरण करने पर। ठीक है, तो क्या हो जाएगा? V square minus U square बराबर टू ए एस। कोई दिक्कत नहीं है, मैथ मैथमेटिक्स आती है आपको, थोड़ी गणित आती है तो इसको सोल्व करने में, ठीक है। या फिर इसको ऐसे भी लिख दें अपन, कैसे कि भाई two A S, two A S बराबर V square minus U square, तो कोई दिक्कत नहीं है ना, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है। फिर आगे क्या करेंगे, या, ठीक है, अब ए बराबर क्या हो जाएगा? ए बराबर हो जाएगा V square minus U square. इसमें ए बराबर ए रख लेंगे और टू एस कहाँ चला जाएगा, नीचे चला जाएगा। We square बराबर ए बराबर V square minus U square बटे टू एस बटे टू एस। न्यूटन की गति का दूसरा नियम क्या है भाई? न्यूटन की गति के दूसरे नियम से, दूसरे नियम से क्या है न्यूटन की गति का दूसरा नियम? एफ बराबर एम ए। एफ बराबर क्या होता है? M A. M क्या है? द्रव्यमान, और ए क्या है? एक्सीलरेशन या त्वरण। ठीक है, तो एफ बराबर क्या होता है? एम ए होता है। इस समीकरण में, ये समीकरण नंबर मान लो एक, ये समीकरण हो गया समीकरण नंबर दो। अब समीकरण नंबर एक से जो एक की वैल्यू है वो किस में रखेंगे भाई? समीकरण नंबर दो में रखेंगे। तो क्या आ जाएगा? मिटा देता हूं मैं इसको, पहले इसको मिटा देता है, फिर आप लोगों को बता देता है भाई, याद हो जाएगा। और याद हो जाए तो मेरे को आप भी बता देना भाई याद हुआ कि नहीं हुआ, कमेंट्स कर देना।
याद हो जाए तो कमेंट्स कर देना, नहीं याद हो जाए तो भी एक बार क्लास और देख लेना, याद हो जाएगा, और फिर कमेंट्स कर देना। कमेंट्स तो याद करने वाला ही होना चाहिए भाई, ठीक है। तो F बराबर एम ए होता है, तो F बराबर M और A की वैल्यू रखेंगे तो A बराबर क्या होता है, V square minus U square, क्योंकि V ज़्यादा था ना, मैंने बताया था V क्या है, तो V की वैल्यू अधिक है किससे, U। U क्या है, इनिशियल वेलोसिटी है, प्रारंभिक वेग है, और V क्या है, अंतिम वेग है। बल लगाने के बाद, बल लगाएंगे तो वेग या तो बढ़ जाएगा या घट जाएगा, लेकिन अपन ने गति की दिशा में बल लगाया है तो वेग बढ़ेगा, इसलिए we square ज़्यादा है, v square minus U square बटे टू ए एस। आगे बात समझ में, इसको इसमें रखना है, यहाँ पर F बराबर एम ए था, एम ए एक की जगह ये लिख देंगे क्या, v square minus U square बटे टू ए टू एस, ये लिख दिया अपन ने भाई। आ गई बात समझ में, F बराबर क्या लिख दिया, m गुणा v square minus U square बटे टू ए एस। या फिर अपन क्या लिखेंगे, इस s को इधर ले जाएंगे, वज्र गुणन कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, एफ एस बराबर एक बटा दो M V square minus U square. Simple सी इक्वेशन है भाई, एक बटा दो, ये टू तो जो बटे में रह गया नीचे, m इसको मल्टीप्लाई कर दिया तो m V square minus U square आ ही गया, नीचे एक बटा दो रह गया, एस इससे अपन ने क्या कर दिया, गुणा कर दिया, तो एफ एस बराबर एक बटा दो M V square minus U square, ठीक है, V square minus U square हो गया। तो एफ एस यहाँ देखिए, एफ एस किसके बराबर होता है, एफ क्या है बल और एस क्या है विस्थापन। बल और विस्थापन का गुणनफल किसके बराबर होता है बताइए, पिछली क्लास में पढ़ा था ना, कार्य बराबर क्या होता है, चूंकि कार्य बराबर होता है, कार्य बराबर बल गुणा बल की दिशा में विस्थापन, इतनी बात याद है ना, बल गुणा बल की दिशा में विस्थापन। तो बल को F से रिप्रेजेंट करते हैं और इस विस्थापन को S से, तो ये क्या हो गया, कार्य बराबर है। कार्य को किससे भाई रिप्रेजेंट करते हैं, W से, यानी कि यहां पर W जो है ये कार्य की जगह क्या लिख देंगे, इसकी ये वैल्यू किसके बराबर है, W के बराबर है। देख लो W बराबर होता है एफ एस होता है ना, तो एफ एस की जगह अपन ने लिख दिया क्या है, W या वर्क, यानी कि कार्य बराबर क्या हो गया, एक बटा दो M V square minus M U square, इतना भी लिख सकते हैं। तो यह है जो कार्य हो गया भाई। अब मैंने ये कहा था, क्या कहा था अपन ने, ऊर्जा की परिभाषा किसे कहेंगे कि जब किसी वस्तु में कार्य करने की क्षमता उत्पन्न हो जाती है। ये वस्तु थी, एम द्रव्यमान की यू वेग से गतिशील थी, पर अपन ने क्या किया, इसके ऊपर और बल लगा दिया एफ, तो यू जो है वह बढ़ करके क्या हो गया, वी हो गया। तो उसका मतलब बल लगाने से इसमें कार्य करने वेग बढ़ गया, और वेग बढ़ने से इसमें क्या आ गई, कार्य करने की क्षमता आ गई है। ठीक है, गति के कारण अगर किसी वस्तु में कार्य करने की क्षमता उत्पन्न हो जाए तो यह कार्य जो है किसमें बदल जाएगा, ऊर्जा में बदल जाएगा। यानी कि इस कार्य, यह कार्य ही क्या किसमें बदलता है, ऊर्जा में बदलता है। तो इसको लिख दें एनर्जी, इसकी जगह अब डब्ल्यू की जगह ई शब्द लिख देंगे, ई। और ई को कौन सी ऊर्जा, अपन ने बल लगाया और बल के कारण वस्तु की किसमें परिवर्तन हुआ, गति में परिवर्तन हुआ, वेग बढ़ गया। तो जब किसी वस्तु में गति के कारण कार्य करने की क्षमता उत्पन्न होती है तो इसको अपन क्या कहते हैं, गतिज ऊर्जा। ये कार्य करने की क्षमता उत्पन्न हो गई और ये ई के kinetic energy हो गया। ई के का मतलब गतिज ऊर्जा हो गई। तो गतिज ऊर्जा बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा दो M V square minus M U square. इतना याद हो गया। अब मैं ये कह रहा हूं कि अपन ने क्या देखा था स्टार्टिंग में, ध्यान से देखेंगे, ध्यान से सुनेंगे। क्या देखा था भाई शुरू में अपन ने देखा था कि एक वस्तु जो है वह एक समान वेग यू से गतिशील है। अब मान लो वह गति नहीं कर रही होती है, फुटबॉल पड़ा है, यहाँ फुटबॉल पड़ा ही है, ठीक है, ये फुटबॉल है और ये यहाँ पर रखा ही है, गति नहीं कर रहा। अब फिर मैं तो इसका यू जो है वह प्रारंभिक वेग क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा ना, जीरो हो जाएगा। अगर u बराबर जीरो है उसके बाद में इसके किक लगाता हूं, किक का मतलब बल लगाता हूं, तो ये फुटबॉल यहां से उछल करके कहां आ जाएगा भाई, यहां गिरेगा कि नहीं गिरेगा, इसमें भी गतिज ऊर्जा उत्पन्न होगी कि नहीं होगी, होगी। ये एम द्रव्यमान का फुटबॉल है, इसका प्रारंभिक वेग जीरो है, ठीक है, और अंतिम वेग क्या हो जाता है, यू से वी हो जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर प्रारंभिक वेग जीरो हो, यदि कोई वस्तु जो है वह स्थिर हो और उसके ऊपर अपन बल लगाएं तो बल के कारण उसमें गति उत्पन्न होगी और गति उत्पन्न होने के कारण उसमें कार्य करने की क्षमता उत्पन्न होगी। ठीक है, जब किसी वस्तु में गति के कारण कार्य करने की क्षमता उत्पन्न हो जाए तो इसको हम क्या कहेंगे, गतिज ऊर्जा कहेंगे। यहां पर u अगर जीरो हो गया, वह वस्तु प्रारंभिक वेग शून्य है, तो यहां पर क्या हो जाएगा, E बराबर एक बटा दो M V square minus M गुणा you square की वैल्यू क्या है, जीरो, जीरो स्क्वायर हो गया, तो ये पूरी इक्वेशन क्या हो जाएगी भाई, जीरो हो जाएगी, हो जाएगी ना। तो E के बराबर क्या हो जाएगा, एक बटा दो एम we square. यह गतिज ऊर्जा का सूत्र प्राप्त हो गया अपने को। यह किसका सूत्र है, गतिज ऊर्जा।
आप लोगों से पूछे गतिज ऊर्जा, जो भी न्यूमेरिकल आपके एग्जाम में आएंगे वो इस सूत्र से आप कैलकुलेट कर लेना भाई। गतिज ऊर्जा के लिए कौन सा सूत्र लगाएंगे, ई के मतलब kinetic energy, के का मतलब काइनेटिक, काइनेटिक का मतलब होता है गति, गतिज ऊर्जा। तो ई के बराबर एक बटा दो एम we square, क्योंकि इसकी वैल्यू तो क्या हो गई भाई शून्य। कब? जब वस्तु, जब वस्तु का प्रारंभिक वेग शून्य हो तो ये सूत्र लगेगा ई के बराबर एक बटा दो एम we square है। यानी कि जब कोई वस्तु विराम अवस्था में है और वह उसके ऊपर कोई बल लगाए और उसके कारण उसके वेग में परिवर्तन हो तो उसकी गतिज ऊर्जा अगर आपको ज्ञात करनी है तो, तो सूत्र लगेगा ये कौन सा, ई के बराबर एक बटे दो एम we square. और अगर कोई वस्तु एक समान वेग से चल रही है उसके बाद में उसके ऊपर बल लगाते हैं तो फिर सूत्र कौन सा लग जाएगा, ई के बराबर एक बटा दो M V square minus M U square. आगे बात समझ में। तो ये था यांत्रिक ऊर्जा का पहला बिंदु गतिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा में अगर आपको स्थितिज ऊर्जा पढ़नी है तो वेट करना पड़ेगा अगली क्लास तक। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें।